लोहियानगर थाना क्षेत्र के फातिमा गार्डन स्थित एक डेयरी में मंगलवार सुबह पुलिस ने छापा मारकर दो कटे बैल व दो जिंदा गाय बरामद की। इंस्पेक्टर लोहियानगर के पी सिंह ने बताया कि एक सूचना पर मंगलवार सुबह साढ़े तीन बजे पुलिस ने फातिमा गार्डन निवासी रईस की डेयरी पर छापा मारा। यहां पांच लोग दो बैल काट रहे थे। पुलिस ने घेराबंदी कर मौके से रऊफ निवासी रशीद नगर, अकरम निवासी फिरोज नगर, साबिर उर्फ मल्लू निवासी रशीद नगर, रईस निवासी फातिमा गार्डन व सुल्तान निवासी जाकिर कॉलोनी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने मौके से दोनों कटे बैल, दो जीवित गाय व कटान में प्रयुक्त औजार बरामद किए हैं। इंस्पेक्टर ने बताया कि पूछताछ में पकड़े गए लोगों ने बताया कि मंगलवार सुबह वे दो गाय को काटकर उनका मांस बेच चुके हैं। डेयरी की आड़ में गोकशी का काम एक साल से चल रहा था। रईस विभिन्न गांव व आसपास के गोवंश को डेयरी में दूध के लिए खरीदता था और उसे बुग्गी के पीछे बांधकर डेयरी पर ले आता था। इससे लोगों व पुलिस को शक नहीं होता था। रात में गोवंश का कटान कर उसे शहर के कई लोगों को बेच देता था और पुलिस ने डेयरी से 130 किलोग्राम गोवंश, दोनों जिंदा गाय व कटान में प्रयुक्त सामान बरामद किया है। इंस्पेक्टर ने बताया कि पांचों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है। गोमांस खरीदने वालों का पता लगाया जा रहा है।